तो हम लोग देख लेते हैं क्या है adjoint of matrix क्या होता है। Adjoint of matrix, सबसे पहले हम लोग एक मैट्रिक्स ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये एक मैट्रिक्स है और इसका हम लोग क्या निकालना है, एडजॉइंट। अब एडजॉइंट निकालने के लिए सबसे पहला स्टेप क्या होता है, इस पूरे मैट्रिक्स का हम लोग क्या निकालेंगे, को फैक्टर। तो को फैक्टर निकालने से पहले हम लोग क्या निकालना पड़ता है, माइनर। तो हम लोग देखते हैं, मान लेते हैं इस एलिमेंट के लिए हम लोग निकालना है, ठीक है। तो इस एलिमेंट के निकालने के लिए हम लोग माइनर कैसे लिखेंगे, हम लोग क्या बताए थे, इसको और इसको हटा दें, बाकी जो बचे वो माइनर होते हैं। तो ये A two two, A two three और ए थ्री टू और यहाँ ए थ्री थ्री, ठीक है। और फिर इसका क्या बोलते हैं, को फैक्टर निकालना है। को फैक्टर का फॉर्मूला क्या होता था, यहाँ लिखते हैं। को फैक्टर का फॉर्मूला अगर हम लोग आई और जे के लिए निकाल लें तो क्या होता है, minus one to the power I plus J और माइनर ऑफ आई जे। तो माइनर ऑफ वन वन का हम लोग को फैक्टर निकालना है, तो माइनस वन की power two I plus J और यहाँ A two two, A two three, A three two, A three three, तो ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो इसको हम लोग पूरे को क्या लिख सकते हैं, को फैक्टर ऑफ वन। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो हम लोग क्या करते हैं, इसका इससे मल्टीप्लाई करते हैं, फिर माइनस करते हैं, इसका इससे मल्टीप्लाई करते हैं। तो इसका इससे अब करेंगे तो क्या आएगा, ए थ्री टू। तो ये क्या आ गया, को फैक्टर वन वन। हम लोग क्या निकाला था, एडजॉइंट। तो adjoint of matrix अगर हम निकालते हैं, जैसे कि हम लोग को ये तो आ गया माइनर निकालना है, फिर को फैक्टर निकालना है, फिर जो वैल्यू है वो को फैक्टर वन वन है। तो हम लोग को फैक्टर वन वन निकाल चुके हैं। तो हम लोग लिख लेते हैं एडजॉइंट कैसे निकालते हैं। तो एडजॉइंट निकालने के लिए सबसे पहले हम लोग को सेम ऑर्डर का मैट्रिक्स ड्रॉ करना पड़ता है। जैसे यहाँ एम क्रॉस एन है, सेम ऑर्डर का, ठीक है। यह है क्या थ्री क्रॉस थ्री, ये भी क्या है थ्री क्रॉस थ्री। यहाँ एम क्रॉस एन इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि किसी भी के लिए निकाल सकते हैं हम लोग। अब यहाँ पे ये हम लोग का काम हो, हो गया। अब, अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग किसके निकालें, सी वन वन के लिए। तो ये क्या है, adjoint of matrix, A D J लिख के फिर ए लिखते हैं तो वो adjoint of matrix होता है। तो यहाँ पे हम लोग सी वन वन निकालें तो यहाँ पे जो पहला एलिमेंट रखेंगे वो क्या होगा, सी वन वन होगा। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, A two two into A two three, sorry A two two into A three three minus A two three into A three two. इस तरह करके यहाँ पे एक एलिमेंट होगा, यहाँ होगा, यहाँ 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 यहाँ, ऐसे करके सबका वैल्यू हम लोग निकालेंगे हर कोफैक्टर का।
अब यहाँ पे एक और स्टेप था, मैं बताना भूल गया, ये अभी adjoint of matrix नहीं होगा। अभी इसका हम लोग क्या निकालेंगे, ट्रांसपोज। अगर इसको adjoint of matrix लें तो यहाँ ट्रांसपोज अगर लिख दें और फिर जब सॉल्व कर देंगे ट्रांसपोज, सॉल्व करते ही टी यहाँ से हट जाता है, तब ये जाके क्या हो जाएगा, adjoint of matrix ए। ये मैट्रिक्स अगर ए थी तो जिसे हम लोग निकाल लिए, हम लोग मानते हैं कोई आ, पूरा हम लोग हर कोफैक्टर का हम लोग निकाल लिए। जब आप वैल्यूज़ निकालेंगे, यहाँ पे जब वैल्यूज़ होंगी वन टू थ्री करके, तो एक पर्टिकुलर एक वैल्यू आएगा। जैसे मान लेते हैं फोर आता, थ्री आता, तो यहाँ हम लोग लिख लेते हैं अभी क्या है, सी वन वन आएगा। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसका हम लोग क्या लेंगे, ट्रांसपोज। जैसे हम लोग ट्रांसपोज लेंगे तो क्या लिख सकते हैं हम लोग, अब यहाँ पे जब हम लोग ट्रांसपोज लेते हैं एक और चीज़ ध्यान रखना क्या है, एडजॉइंट का जो हम लोग का ये होगा, इसको क्या बोलते हैं, ऑर्डर, ये पलट जाएगा, मतलब एन क्रॉस एम हो जाएगा। अब क्या हो जाएगा, एन क्रॉस एम। अभी तो ये डिटर्मिनेंट है तो कोई दिक्कत नहीं है, पर जैसे ही मैट्रिक्स वाला बनेगा, जैसे थ्री क्रॉस थ्री डिटर्मिनेंट है, अगर मैट्रिक्स थ्री क्रॉस टू बनता है तो ये दिक्कत करेगा फिर। तो यहाँ पे आपको याद रखना होगा ये पलट जाता है तो एन क्रॉस एम हो जाता है, इसीलिए हर जगह मैं ऐसे लिख रहा हूँ। अब इसको अब इसको क्या करते हैं, पलटते हैं, तो ये ऐसे हो जाएगा, मतलब रो कॉलम में बदल जाते हैं। तो अभी भी ये सी वन एलिमेंट वही रहेगा, पर ये सी वन टू जो होगा वो यहाँ चला जाएगा। इस तरह के यहाँ पे ये वाला एलिमेंट यहाँ आ जाएगा, फिर ये वाला, ये वाला एलिमेंट यहाँ, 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 फिर ये, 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 यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे। तो ये ऐसे सॉल्व होगा। मैं पूरा नहीं सॉल्व कर रहा हूँ क्योंकि लिखने में काफ़ी हौच पौच यहाँ हो जाएगा, इसलिए तो ऐसे करके आप सॉल्व करेंगे और ऐसे आपको क्या निकलेगा, ये एडजॉइंट। ठीक है, अब अगर आपको लगता है एडजॉइंट का एक एग्जाम्पल आपको देखना है तो यहाँ आई बटन पे एक लिंक शो करेगा, या फिर लिंक आप जाएंगे तो डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले लिंक जो होगी वो एक वीडियो की होगी जो होगा inverse of matrix. उस वीडियो को आप देखिए, उसमें एक एग्जाम्पल यूज़ किया गया है जिसमें आपको adjoint of matrix कैसे निकालना है काफ़ी अच्छी तरीके से बताया गया है, तो उस वीडियो को आप जाके देख सकते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं inverse of matrix कैसे निकालते हैं एडजॉइंट मेथड से। अब एडजॉइंट मेथड से inverse of matrix हम लोग निकालें। मैं इसलिए वो एग्जांपल यहाँ डिस्कस करूँगा क्योंकि एग्जांपल अगर डिस्कस करूँगा तो वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएंगे, और जबकि मेरे चैनल पे वो वीडियो पहले से है तो आप उसे जाके देख सकते हैं। उससे उस क्वेश्चन से आपका एडजॉइंट निकालने का कॉन्सेप्ट, इनवर्स निकालने का कॉन्सेप्ट एडजॉइंट मेथड से भी क्लियर हो जाएगा, और मैट्रिक्स का कोफैक्टर निकालना, माइनर निकालना, वो एक ही वीडियो में पूरा क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं क्या है थर्ड। तो हम लोग क्या देखने वाले हैं, एडजॉइंट मेथड से कैसे निकालते हैं inverse of matrix. सबसे पहले देख लेते हैं हम लोग inverse of matrix क्या होता है। inverse of matrix यहाँ एक यहाँ क्या लिखा है, if square matrix A of order N, जो हम लोग, अ, स्क्वायर मैट्रिक्स जब लिखते हैं तो ऑर्डर एन सिर्फ क्यों लिखिए, क्योंकि एन क्रॉस एन होगा तो सिर्फ, सिर्फ एन भी लिख सकते हैं, तो ऑर्डर एन है। Then let B be its inverse, अगर बी उसका इनवर्स है तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ए इंटू बी करने पे आई बनेगा। आई क्या है आपको बता चुके हैं, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, और ऑर्डर क्या होगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स का, एन होगा, ठीक है। तो ये हम लोग क्या है, inverse of matrix. ए क्या है, अगर कोई मैट्रिक्स है तो बी क्या है उसका इनवर्स है। इनवर्स को ऐसे डिनोट करते हैं। हम लोग यहाँ क्या लिख सकते हैं, B is inverse of A. तो ये क्या होता है, inverse of matrix. और हम लोग देख लेते हैं एडजॉइंट मेथड से inverse of matrix निकालते कैसे हैं। हम लोग देख लेते हैं inverse of matrix by adjoint method. तो एडजॉइंट मेथड की हेल्प से हम लोग निकालेंगे तो होता क्या है, जब हम लोग inverse of matrix निकालेंगे तो आपको एक ये फॉर्मूला ध्यान रखना है। तो क्या लिखा है यहाँ पे, inverse of A is equals to one by of A mod multiply by adjoint of A. तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अगर इनवर्स निकालना है सबसे पहले क्या निकालेंगे, adjoint of ए। इसके पहले मैं बता चुका हूँ adjoint of ए कैसे निकालते हैं। फिर क्या करेंगे हम लोग, मॉड ऑफ ए निकालेंगे। मॉड ऑफ ए मतलब डिटर्मिनेंट वैल्यू ऑफ ए, और फिर उससे डिवाइड कर देंगे एडजॉइंट को, ठीक है। तो नि-, क्या निकल जाएगा, ए इनवर्स। ये जो निकला ये एडजॉइंट मेथड से निकला। दूसरा क्या होता है, एलिमेंट्री मेथड, या फिर हम लोग कह सकते हैं transformation method. Transformation method discussion से पहले हम लोग देख लेते हैं, अ, property of inverse of matrix क्या होता है। पहली प्रॉपर्टी क्या होती है, किसी भी मैट्रिक्स का अगर determinant not equal to zero है तभी उसका इनवर्स निकाला जा सकता है। क्या है, अगर हम लोग एक बार किसी का इनवर्स निकालते हैं और फिर दोबारा निकालते हैं तो वो सिंपल क्या करता है, पहले वाली मैट्रिक्स दे देता है। तीसरा अगर पॉइंट देखें हम लोग, अगर किसी का हम लोग ट्रांसपोज निकाले हैं और उसका इनवर्स निकालते हैं तो उसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, inverse of ट्रांसपोज, मतलब इनवर्स निकालने के बाद ट्रांसपोज निकाले तो सेम ही वैल्यू आएगी। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, अगर कहीं लिखा है ए मल्टीप्लाई बाय बी और इसका लिया है टोटल का इनवर्स, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इंडिविजुअल, मतलब अलग अलग लिख सकते हैं। ए का इनवर्स लेके मल्टीप्लाई करते हैं बी के इनवर्स लेके तो सेम वैल्यू आएगी जब ए बी का मल्टीप्लाई करके इनवर्स लेंगे तो, ठीक है। ये इसका चौथा पॉइंट था। लास्ट वाले प्रॉपर्टी देख लेते हैं, इसमें क्या है, अगर कोई एक मैट्रिक्स है zero zero B zero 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 C, और यहाँ पे हम लोग को पता है कि ए बी और सी का मल्टीप्लाई ज़ीरो नहीं है, तो हम लोग इसका ए इनवर्स डायरेक्ट लिख सकते हैं। वो होता क्या है, one by A zero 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 one by B Zero zero one by C. तो ये एक आइडेंटिटी है inverse of matrix के लिए, तो ये आपको याद होनी चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, तो बढ़ते हैं एलिमेंट्री मेथड की तरफ, कैसे निकालते हैं inverse of matrix elementary method से। तो एलिमेंट्री मेथड को सॉल्व करने से पहले कुछ चीज़ें हम लोग को पता होनी चाहिए, वो लिख लेते हैं। एलिमेंट्रीज ऑपरेशंस या फिर ट्रांसफॉर्मेशंस जो होते हैं उनको कैसे परफॉर्म करते हैं। तो यहाँ पे कई सारे मैं ऑपरेशंस लिख दे रहा हूँ जिनको आप परफॉर्म कर सकते हैं, जैसे कि R I interchange by R J और सी आई सी जे से। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, फिर से एक बार डिस्कस कर रहा हूँ इसको। R I goes to K R J और सी आई सी जे। एक और बचता है, वो क्या है, आर आई आई प्लस कोई भी के आर जे और सी आई सी आई प्लस कोई भी के सी जे। ये सारे जो ऑपरेशंस ट्रांसफॉर्मेशंस हैं वो हम लोग यूज़ कर सकते हैं, एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशंस इनको बोलते हैं, जो हम लोग निकालेंगे क्या, inverse of matrix inverse elementary method से। तो एक एग्जांपल देखते हैं।